Hi friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज हम जाएंगे Unai Mata Mandir, the mysterious hot water Kund जहाँ पर है वो दिखाएंगे आपको। वहाँ पे एक कुंड है जिसमें से एकदम गर्म पानी निकलता है और माता जी के दर्शन भी करेंगे। चलिए चलते हैं। अगर आप सूरत से आ रहे हो तो सूरत से उनाई Sindhai के अंदर है, तो Sindhai अपने को मिल पड़ेगा 81 किलोमीटर, करीबन 1.5 घंटे का सफ़र है। चलिए चलते हैं। और ये आप मौसम देख सकते हो, काफ़ी अच्छा मौसम हो चुका था, कितने सारे क्लाउड्स थे और काफ़ी अच्छा लग रहा था। हम सुबह सुबह जल्दी ही निकल चुके थे। जैसे कि आप देख रहे हो काफ़ी अच्छा रूट था और काफ़ी सुंदर लग रहा था। नेचर में क्यों बारिश हो चुकी थी उसके बाद का है, तो बहुत सारी ग्रीनरी वगैरह थी और काफ़ी अच्छा लग रहा था। ज़्यादा बड़ा रूट नहीं है, पास में ही है। और आपने क्या वहाँ के दर्शन किए हैं ये ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आप वहाँ उनाई गए हुए हो क्या। ये हनुमान बारी गांव आया था, वहाँ से हम सीधे ही निकल रहे हैं। और आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना फैमिली फ्रेंड्स के साथ, और नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। चलिए चलते हैं आगे और साथ साथ आप भी रूट एंजॉय कीजिए। आप लोग रूट एंजॉय कीजिए और साथ साथ मैं आपके मंदिर की स्टोरी बता देती हूँ। श्री रामचंद्र जी और सीता माता वनवास के दौरान यहाँ पर आए थे। यहाँ पर सरभंग ऋषि का आश्रम था। सरभंग ऋषि उनका सत्कार करने के लिए पहुँचे, पर वो खुद एक कुष्ठ रोग से परेशान थे, पर उन्होंने अपनी शक्तियों से एक बार अच्छा रूप ले लिया था। फिर उन्होंने रामचंद्र भगवान की सेवा की, पर जब वो निकलने लगे तब वो अपने रोग को रोक नहीं पाए और उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होने लगी। तब रामचंद्र जी ने यहाँ पे एक बाण मार के एक कुंड बना दिया था जिससे पानी निकल रहा था, गर्म पानी। और फिर कहा ऋषि जी को कि यहाँ पे आप स्नान कीजिए। और वहाँ उस पानी के साथ में एक माता जी की मूर्ति भी निकली थी, वो ही मूर्ति यहाँ पर है। उस कुंड में नहाने से ऋषि की सारी तकलीफ़ें, सारी बीमारियाँ ठीक हो गई थी। उसके बाद में सीता जी ने कहा कि मैं काफ़ी दिन से थकी हुई हूँ, तो मैं भी स्नान कर लूँ क्या यहाँ पर। तब रामचंद्र जी ने कहा कि ठीक है, आप भी स्नान कर लीजिए। जब वो स्नान करके आई तब उन्होंने पूछा कि आपने स्नान कर लिया क्या? तब उन्होंने कहा कि हूँ नाही, तो मीन्स मैं नहा ली। पर वो थोड़े दिन बाद में चेंज होते होते उनाई उसका नाम पड़ गया मंदिर का। और ये आप माता जी के दर्शन कर सकते हो, काफ़ी सुंदर मंदिर है और काफ़ी अच्छा मंदिर है, आप देख सकते हो। और काफ़ी बड़ा बना दिया गया है, पहले थोड़ा छोटा था, वो बाहर की साइड में मैं आपको दिखाऊंगी। और जैसे कि आप देख सकते हो ये वही कुंड है, आप पूरा देख सकते हो, स्टीम निकल रही है इसके अंदर से।
इतनी ज़्यादा स्टीम निकल रही थी और जिसमें ये ठंडी का टाइम नहीं है, ठंडी के टाइम में तो एकदम बहुत ज़्यादा स्टीम होती है यहाँ पर। और ये दोपहर का टाइम है तो भी इतना दिख रहा है कि इतनी सारी स्टीम इस पानी में से निकल रही है, बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही ज़्यादा गर्म पानी होता है ये। चलिए आपको मैं वहाँ से बाहर से दिखाती हूँ। ये हमने मंदिर के ऊपर से ही देखा और जैसे कि आपने दर्शन किए, माता जी के मंदिर भी था यहाँ पर, शिव भगवान का मंदिर भी था। और ये पीछे का दरवाज़ा है, आप यहाँ से जाके देख सकते हो मंदिर को। और यहाँ पे रामचंद्र जी का मंदिर भी बनाया गया है, ये सामने आप देख लीजिए, ये आप दर्शन कर सकते हो राम भगवान जी, सीता माता जी और लक्ष्मण जी। और ये काफ़ी सुंदर मूर्ति हैं, बहुत ही सुंदर लग रही थी मूर्ति। और ये मंदिर आप बाहर से देख सकते हो।
ये पीछे का दरवाज़ा है, यहाँ से आ सकते हो आप, देख सकते हो पूरा स्टीम निकल रहा है।
यहाँ पे नहीं नहा सकते, ये पूरा लॉक किया हुआ है और वहाँ नहाने के लिए सेक्शन बनाया हुआ है साइड के अंदर, वहाँ पानी जाता है। और ये पुराना वाला मंदिर जो मैं आपको बता रही थी वो। और ये देखिए गर्म पानी का कुंड, एक साइड में लेडीज़ का बनाया हुआ है, एक साइड में जेंट्स का बनाया हुआ है। और ये लेडीज़ वाला सेक्शन था देखिए, तो काफ़ी अच्छा पूरा क्लीन बनाया हुआ है, आराम से यहाँ पर आप नहा सकते हो। और ये आप देख सकते हो पुराने वाले माता जी का मंदिर, पहले ये था छोटा मंदिर, अब वो बड़ा बना दिया है। और यहाँ पे ये मान्यता है कि आप यहाँ पे श्रद्धा से मन से यहाँ से नहाओगे तो आपका कोई भी रोग वगैरह होगा ये ज़रूर ठीक हो जाएगा। ये यहाँ की मान्यता है और ऐसा होता भी है, बहुत से जनों के साथ हुआ भी है। एक ये कुंड यहाँ बाहर भी कुंड है और ये आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा और काफ़ी सुंदर लग रहा है मंदिर, बहुत ही सुंदर मंदिर लग रहा है।
ऊपर कबूतर नहीं बैठे, उसके लिए नेट लगाई है सारे मंदिर में।
इस मंदिर की काफ़ी मान्यता है, इसके कारण यहाँ पर बहुत लोग दर्शन करने के लिए आते हैं। रोज़ के हज़ारों लोग यहाँ पे दर्शन करते हैं। और जब मेला होता है, श्रावण होता है, पूर्णिमा होती है, तब तो और भी ज़्यादा भक्त आते हैं दर्शन करने के लिए। और कुंड के अंदर से पानी कभी भी ख़त्म नहीं होता, हमेशा इतना ही भरा रहता है और काफ़ी पानी आता रहता है गरम गरम पूरा। ऐसे कभी भी नहीं होता कि अभी ठंडा आ रहा है कि कभी ऐसा हो रहा है, एकदम गर्म पानी ही आता है। और चलिए चलते हैं। और ये आप देख सकते हो बाहर ये स्टोन्स के बने हुए सब कुछ सामान, स्टोन और लकड़ी का काफ़ी चीज़ें यहाँ पर मिल रही थी। बहुत सारे स्टॉल्स लगाए हुए थे और आगे की साइड में तो वहाँ पे खुद भी बना बना के सेल कर रहे थे लोग। उनाई माता के मंदिर के दर्शन करके बहुत ही अच्छा लगा और आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आप भी ज़रूर यहाँ पास में हो तो दर्शन करने ज़रूर से जाएं।